नमस्कार आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में तो जैसा मैंने आप लोग के एक नोटिश बताया था कि जल्द ही आपको BSF, CISF, CRPF, ITBP और SSB में ASI स्टेनों की और Head Constable Ministerial की जॉब आपको मिले वाली है तो जो लोग इसकी preparation करना चाहते हैं, जो लोग इस job के लिए dedicated हैं, उनके लिए एक बहुत बहतरीन मौका है कि आप बहुत कम समय में एक government job central की ले सकते हैं बारे मैंने detail में आपको वीडियो बनाया था, आज इसका notification आ चुका है, जैसा मैंने आपको उस वीडियो में बताया था कि 9 तारिक को इसका notification आएगा, क्या changes हैं, बस थोड़े मेने जो है change हुआ है, इसके exam pattern को मैंने उस वीडियो में बोला था, कि exam pattern को लेकर change होगा तो आपको दिख रहा होगा, और एक महीने मरलब 8-7 तक जुलाई तक आपकी इसकी form filling चलेंगी, और यह post किसके किसके लिए निकाला गया है, तो सब assistant, सब inspector आपके स्टेनों के लिए है, और साथी साथ head constable, जो हाविलजार clerk बोल सकते हो, उसके लिए है आपका ये पर, और इसम selection क्या होगा, जो highlighted point है, आपको दिख रहा होगा, कि जो more of selection है, सबसे पहला इसमें है, कि आपका physical standard test और physical efficiency test होगा, standard test मतलब height chest आपकी नापी जाएगी, efficiency में आपका दौर होगा, बाकी और कोई इतना बड़ा होने वाला नहीं है, क्योंकि ये color label की job है, ठीके, ऐसा नहीं बात जो लोग उसको pass करेंगे, तो खासकर जो इस टेनों वाले जाएंगे, इस टेनों में 30 गुना, वेकेंसी के 30 गुना लोग जो है, वो बुलाए जाएंगे आपके computer based test में, और हवालदार वाले post के लिए आपका अगर हम बात करें, तो उसमें 10 गुना आपके बुलाए गया है यहां पर जो URL है, यहां क्लिक करिएगा, computer test will be conducted in both language, जो इसकी टेस्ट इस्टेनों होगा, वो इंगलिस इंदी दोनों में आप दे सकते हो, जिसमें आप comfortable हो, टाइपिंग में आप दोनों language में दे सकते हो, जो आपको देना होगा, अब यह वेकेंसी जो है, all India level की व admit card आपका website पर आएगा, और जो आप mail डालोगे form में, उसके through भी आपका admit card भेजा जाएगा, तो email जरूर अपना correct डालिएगा, जो चल रहा है, उसी को डालिएगा, बाकी यह देखिए, pay level मैंने बताया था, पांच और पे लेबल है, फोर्थ लेबल का है, इसका 39,200 बेसिक बनेगा, इसका 25,500 बनेगा, बाकी alliances मिलके आपको जैसा मैंने बताया था, कि 35,300 के आसपास इसका पड़ेगा, और 30,32 के आसपास आपका यह पढ़ जाएगा आपके salary, आप देखिए, यहां पर BASF, CRPF, ITBP, CISF, SSB में, कुल मिलाकर अगर हम बात करें यहां पर, तो कितन करें, जो मिनिस्टीरियल वाला है, कॉंस्टेबल, मिनिस्टीरियल के टोटल 12,133 पद है, सबसे जादे इसी के है, कॉंस्टेबल वाले में, और 243 आपके इसके पद है, ASI के, यह धियान रखिएगा, तो अलग-अलग में, एकी साथ, रिक्विट्मेंट होगा, इसका, ओल और इंडिया लेबल पे होगा, जैसे आपकी होगी मार्किंग, उसके कसाब से आपको पोस्ट मिलेगा, यह आपको बोला, 10% वेकेंसी जो है, एक सर्विसमें के लिए आपकी क्या है, यह मार्क की गई है, यह धियान रखिएगा, इलिजबिल्टी क्या है, इलिजबिल्टी साल पूरा होना चाहिए, 16에서 25 के बीच का होना चाहिए, रिलक्षेशन आपको जो मिलता है सेंट्रल pants के तरू,ются को 5 साल, ओवीविसी को 3 साल, और जो एक सर्विसमें स है उनको 3 साल सेंट्र गौर्डमेंट के कोई सर्वेंट है तो उनको तीन साल का मिलेगा जो वीडियो डाइवोर्स को ऊमें आपका उनको मैक्सिममीज 35 साल होगा जो यूरल एड़लूए सार ओबीसी के होंगे और 40 साल सेस्टी वाली जो माइला होंगी जो वीडो और डाइबर्स होंगी ठीक है बाकि आप किसी जैसे कमिनल राइट्स में आप आए हैं तो उसकेस में आपको पाम साल का एज रिलक्षेशन है उसके आपका गुजराज विक्तम है तो आठ साल का रिलक्षेशन है तो यह ध्यान रखिएगा अब आगर हम बात करते हैं यहाँ पर डियो भी जो आपकी होगी डेट अब बर्थ वह जिसकी हो चाहिए उसमें गलती नहीं होनी चाहिए आपका नाम जो भरोगे सब कुछ ज wraps वह आपके noon होनी चाहिए यह द्यान रखिएगा तो यह कुछần सीजे जो पॉयंट हाइलाइट। मैं किया है व द्यान अगर मालनी जीए आपने अपना OPC certificate नहीं दिया और उसके बाद से आपका जो मेरिट आपकी बनती है और सपोस करिए आपने OPC certificate कट-off date के बाद का दिया है चाहे आपका पुराना हो गया है तो उस case में आपको ऐसे general candidate count किया जाएगा ये धियान रखिएगा अगर आप उस cut-off पे आते हैं तो ऐसा नहीं है कि आपका रिजेट हो जाएगा फॉर्म ऐसा कोई नहीं है कुछ बच्चे ऐसा पूस्ते रहते हैं कि रिजेट होगा कि नहीं जो भी आप फोटो लगाईएगा फॉर्म में वह आपका तीन महीने से जादे पुराना नहीं होना चाहिए ये धियान रखिएगा उसके बाद से अगर हम सेंटर बनाएं गए यूपी में आपके दो सेंटर बनाये गया यह पिजिकल टेस्ट होगा तो एक आपका प्रियागराज में एक आपकी लक्नौ में और यह आपका लखिमपूर खीरी में है बाकि ऐसे ही हर जगह हर स्थेट में आपके सेंटर बनाएगा आप legitim लिस्ट को देख लीजिएगा आपका पहला फिजिकल टेस्ट होगा फिर जो आपका सी बीटी टेस्ट होगा वो आपके होम टाउन में जहां भी कंप्यूटर बेज़ आपके ऑनलाइन सेंटर होंगे वहां पर सेंटर बनाए जागा यह कहना है ठीक है आपको 10 प्लस टू चाहिए इसके से ध्यान रखेगा या उसके इक्वेलेंट चाहिए बाहरावी पास है तब आप इस फॉर्म को भर सकते हैं अब आते ही हम लोग थोड़ा सा कि यह आपका है फेस कैसे कैसे होगा पहला फेस फिजिकल स्टेंडर्ड टेस्ट ऑप पीटी होगा सेकेंड फेस में कंप्यूटर आपका एक्जाम होगा थर्ड पेस में आपका डॉक्मेंट वरिफिकेशन और मेडिकल टेस्ट होगा तो पहले में आपका देखो फिजिकल एफिसिंसी के लिए मैंने बताया था कि जो यू आर केंडिडेट है चाहिए उनके लिए 25 सेंटीमीटर आपके मेल के लिए चाहिए और चेस्ट उनका चाहिए सततर हो फुलाना है पांच सेंटीमीटर तो ब्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए मेल केंडिडेट जो आपके गरवाली इस कुमाओं गोर्खार मराथास इंसम में आते हैं सिक्किम नागालेंड में आनुव आपका सेम मांगा है अब यहां पर आ जाते हैं हम लोग मेल केंडिडेट जो सिड्यूल ट्राइट के हैं स्टी के हैं बाकी सी उसके बाद से ओबी सी और जेनल सबके लिए वही लगेगा बस स्टी के लिए हाइट का कंसेंसेशन है क्या है आपका 162.5 है फिर हम फीमेल की ब दियाओं से रिलेटेड है तो उनके लिए हाइट 150 सेंटीमीटर है फीमेल एस्टी केडिगरी खास उनके लिए भी 150 सेंटीमीटर ही है ठीक है यह ध्यान रखिएगा अंडर वेट या जादे आपका वेट है तो वह कंसीडर आपने किये जाओगे मेडिकल में आपको उन्फ किलो मीटर आपको 6 मिनट में दोड़ लगानी है यह ध्यान रखिए है 6 मिनट 30 सिकेंड में और जो महिनाए होंगी उनको 800 मीटर की रेस लगानी है 4 मिनट 45 सिकेंड में तो यह टेस्ट पास करने के बाद इसका नंबर नहीं है क्वालिफाई करना अगर इतना आप समय में कर ले जाते हो और आपका फिजिकल स्टेंडर सब कुछ बढ़िया है तो आप क्वालिफाई हो जाओगे नेक्स्ट लेबल के लिए यह ध्यान रखिएगा और नेक्स्ट लेबल जो होगा यही बोला है कि इसका कोई भी मार्क्स नहीं है यह सिफ क्वालिफाइंग नेचर का ह इस पास सकेंडे में वाऊगे सब्कॉषन होगा तो यह आपका फिसमें हिंदी होगा जिसमें से आप जिसमें आप सुटेबल होग है आपनी में बपा साइए न कंवा ले सकते हो या इंग्लिस चाहिए तो इंग्लिस ले सकते हो आपसे नहीं पूछा जाएगा एक रिलेक्षेशन आपको यह भी मिला है जेनल इंटलिजेंस मतलब रिजिनिंग आपके 20 कोशन रहेगा मैथ 20 कोशन 20 मार्ट कर आएगा क्लर किया होता है नया सब्सक्राइब का ही होता है ठीक है उसी से रिलेटेड होता है तो यह भी आपके 20 कोशन रहेंगे और कंप्यूटर नॉलेज के 20 प्रशन रहेंगे तो यह ध्यान रखिएगा इस पेपर आपके दोनों लैंग्वेज में रहेगा और यह सीवीटी मोड होगा नॉर्मलाइजेशन भी होगा और इसी के बेसिस पर आपका सेलेक्शन होगा इसी के मेरिट पर आपका सेलेक्शन लिया जाएगा यह धिहान रखिएगा चलिए अब यहां पर देखिए जो जिसा मैंने बताया कि जो आपके फिजिकल में आप लोग पास होगे न उसके 30 आपके कलर्क जो आपके मिनिस्टीरियल हैं उनके लिए बुलाया जाएगा अब उसके पास यहां पर देखिए कि आपका स्लेबस दिया इंग्लिस का स्लेबस वही जो जेनरल इंग्लिस आप पढ़ते हो सेम स्लेबस है वन वर्ड सब्सिट्यूशन एक्टिव पैसिव नरे इस सब आपका जो हिंदी का एक जनरल इंग्र साइब कोई हैं रिजनिंग का जो इंग्लिस आपका जनरल में का हैं सेम स्लेबस आपका मैत में का आपका नम्बर कर सिस्टम है अर्थमयर्टिक्ले 6 9 चैकिन deaf को सब्सक्राइब करिए को स्कूंरी हैं इसमें रेखे है आ देगा कि बताइए इसमें से same as it is address कौन सा है spelling checking आपका error reporting यह आपके general कोई मालों से आपका कई सारे spelling दिया है English की तरह उसमें बोलेगा सही spelling वाला कौन सा है गलत spelling कौन सा है तो यह जन्रल आप से कलरकिल अपिट्यूड होता है फिर computer knowledge में जन्रल ही आपके है फंडामेंटल है ऑप्रेटिंग सिस्टम है वर्ड एक्सल है सौटकट की है और आपके यह आपके computer के 20 पूश्चन एकदम जन्रल होते हैं यह ध्यान रखेगा computer की series आमारे यहां चल रही है उसे आप पढ़ लेंगे ना उसका पूरा playlist देख लेंगे तो यह 20 में 20 आप आजाएगा एक दब बिना कुछ किए इसके पासे आपका third phase होगा skill test का skill test के लिए मैंने बतायागा कि 10 मिनट में आपको 80 word steno लिखना पड़ेगा डिक्टेशन जो बोला जाएगा तो वह आप 10 मिनट में लिख लोगे लिखने के बाद आप जो भी English steno या Hindi steno हो तो उनके लिए अलग-अलग फिर से उसको translation का time दिया जाता है transcription का time होगा 50 मिनट English वाले जो English steno लहेंगे और 55 मिनट हिंदी वालों के लिए दिया जाएगा यह धियान रखिएगा और कलर्क में कलर्क में आपका जो होगा head constable वालों की typing होगे English या Hindi English की typing करना है तो 35 word per minute आपकी speed चाहिए की depression यहां मांगता है क्योंकि यहां पर यूज होगा वह पांच लेटर को एक वर्ड मांगेगा तो English के लिए आपका की depression मांगा है 10,500 और हिंदी के लिए 9,000 की depression मांगा है तो यह भी आना चाहिए आपको typing का time 10 मिनट ही मिलेगा यह भी ध्याम रखिएगा इसके बाद से हम आपे हैं यहां पर कि error कर कैसे यह भी marks नहीं मिलेगा qualifying है तो typing में कितना mistake allow है इस टेनों में कितना mistake allow है यह ध्याम रखिए typing में आपके जो mistake allow है वह मात्र 5% allow है पांच परसेंट के बाद अगर आप mistake करते हो तो आपके हर एक mistake पर दस word decrease कर लिया जाएगा जो आप type किये हो ठीक है अब mistake कैसा होगा अगर आपने कोई spelling mistake किया है कोई word गायप कर दिया कोई extra word लगा दिया है ठीक है यह आपने actual पैसे से कुछ और टाइप कर दिया है कुछ भी आप इसमें से किये मिक्सिंग कर दिये है वाड का तो वह सभी mistake में count होगा तो यह तो आपके typing का mistake हो गया अगर बात करें इस टेनों में अगर इस टेनों से यह भी मैंने आपको बताया था पहली वाली वीडियो में आप देख लीजिएगा तो यह आपके उससे related हो गए अब document verification में आपको क्या क्या चीजे करनी है तो आपको अपने और जिनल document along with self-attested photocopies अपने original document फिर उसके photocopy को self-attest करके लेके जाना है उसी समय जब आपका skill test होगा उसी समय आपको यह भी जरूरत होगी साथी साथ आपका photograph one original वेट आपको photo ID जो भी होगा उसका वो original लेके जाना है उसका photocopy लेके जाना है यह सभी आप 10 12 के मार्क सीट लेके जाना है कास certificate आप एक सर्विसमें के हैं तो उसका certificate यह सभी आपको जबा करना है document verification medical examination में बात करें तो फिर आपका medical होगा medical में कुछ आपको ध्यान चाहिए तो उसका n by 9 होना चाहिए लेकिन यह द्यान रखिएगा आपको चस्मा नहीं पहनना है minimum distance vision दूर दिरिश्टी वाला आपका 6-6 होना चाहिए और 6-9 होना चाहिए ठीक है आपको कोई भी ग्लास नहीं पढ़ना मतलब आख आख आपकी सही होनी चाहिए चाहिए उसके पासे आपको मेडिकल में और क्या नौक नी फ्लैट फूड यह सब चीजे नहीं होनी चाहिए यहां पर आप में बाइनोकिलर मतलब तिर्चिया उच्छा न देखने वाला होना चाहिए तो आखें आपकी सही होनी चाहिए आपको फिजिकल मतलब जो एक सिप आपका सही होना चाहिए और टेटू के बारे में मैंने बता दिया था ऐसा नहीं है कि टेटू रहेगा तो आपको हटा दिया जागा टेटू बस आपके राइट हैंड साइड में नहीं होना चाहिए जिससे आप सल्यूट करते हो आपके लेफ्ट हैंड में जो इनर पार्ट होगा वहां हो तो सही है आउटर में नहीं होना चाहिए और टैटू की साइज जो आप जो भी मालों आप यहां पर करा रहे हो तिसके वन बाइफ फोर्थ ही आपको रखना है ये भी आपको मैंने फर्स्ट वीडियो में बता दिया था mode of selection के बारे में आपको बताए दिया कि पहले physical होगा फिर आपका CBT होगा और इसमें minimum qualifying marks आपको चाहिए CBT में जो UR EWS और OBC के हैं उनको 45% और SC ST के हैं उनको 40% जो EWS वाले हैं वो ध्यान रखिएगा कि आपका EWS certificate इसी साल के financial year का होना चाहिए OBC certificate भी आपका central का होना तभी आपका मानने होगा SC ST वाले आपका चलेगा जो भी central का उनका बनता है यह ध्यान रखिएगा तो यहाँ नीचे आप जब जाओगे notification आपको telegram group पे डाल दिया जाएगा आप वहां से इस पूरे notification को देख सकते हो इसमें detail में आपको नीचे आपको सब कुछ दिया गया कि आपको form कैसे भरना सबसे पहले आप one time registration करोगे OTR करोगे फिर आपका online application आएगा application फिल करोगे payment करोगे सब कुछ हो जाएगा आपका आसानी से जो आपका photo का साइज होना चाहिए 30 से 100 KB के बीच का होना चाहिए signature 20 से 50 KB होना चाहिए और कोई भी जो document upload कर रहे हो वह आप आपका 30 से 100 KB गया और थम impression भी इसमें चाहिए जो आपका 50 KB से जादे नहीं होना चाहिए तो यह सब कुछ आप सही कराके तब आप आराम से form पिल करिएगा अब बात करते हैं कि हमें क्या-क्या ले जाना है तो उसका एनेक्शर दिया है का certificate आपका इस एनेक्शर पर बना अब बैक्वर्ड क्लासेस आपका बैक्वर्ड क्लासेस का यह certificate दिया गया है उसके पासे हाइट रिलेक्शेशन में अगर आप आते उस category में जहां से आप से बने बता है माराथा आपका नागा इलेंड से आते और राचल प्रदिस से आते हैं तो उसके लिए आपको यह बर आपके सभी किस देट तक complete होना चाहिए फार्म के लाश्ट डेट तक complete होना चाहिए मतलब 8 जुलाई तक आपका complete आपका होना चाहिए धियान रखिएगा EWS का बोला कि आपका जो अगस्त तक होना चाहिए धियान रखिएगा बाकी आपके सर्टिफिकेशन तो यह सब डीटेल मैंने आपको बता दिया है तो यह आप करा लिजिएगा और फॉर्म फिल कर दीजिए उसके बाद से जो दो इसकी तैयारी करना चाहते हैं कि सर मुझे रिटेन की तैयारी करना है आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा सर की हम इसे रिटेन की प्रिपरेशन करना चाहेंगे और हमारे यहां अल्रेडी एक यूपी पुलिस का एसाई का बैट चल ला है जिसमें मैक्सिमम चीज़ें आपको वही है हिंदी आपको मिल जाए आपको मिल जाएगा अगर मिल जाएग अपका एक एक करा दिया जाएगा उसी में तो आपको और समस्या हो रही है इस फॉर्म को भरने में तो आप कमेंट में बताइएगा हम पूरी कोसिस करेंगे कि आपके समस्याओं का समधान किया जाए तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ मस्त रहिए स्वस्त रहिए वीडियो को लाइक और सियाज जरूर करते रहें